दोस्तों rpf constable और सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम चल रहा है दोस्तों, और ये अभी जनवरी तक चलेगा दोस्तों। तो जिन लोगों का एग्ज़ाम नहीं हुआ है उनके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी दोस्तों। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों। rpf constable और सब इंस्पेक्टर का जो सीबीटी एग्ज़ाम होगा उसे आप एक वीक में, एक सप्ते में क्वालिफाई कर सकते हैं दोस्तों। ज़्यादा मार्क्स लाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ पैंतीस परसेंट में ही क्वालिफाई कर जाइएगा दोस्तों। अगर जानना चाहते हैं इस वीडियो को अंत तक देखिए, प्लीज़ प्लीज़ वीडियो का अंत तक देखिए दोस्तों। दोस्तों सीबीटी एग्ज़ाम चाहे एसआई को हो, सब इंस्पेक्टर यानी सब इंस्पेक्टर का हो या कांस्टेबल का, दोनों का सिलेबस सेम है दोस्तों। आप रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट में जाके देख सकते हैं दोस्तों, दोनों में ज़रा सा भी अंतर नहीं है। लेकिन एसआई में जो क्वेश्चन आएंगे वो टफ लेवल का आएगा, यानी ग्रेजुएट लेवल का आएगा सब इंस्पेक्टर में, और कांस्टेबल में जो क्वेश्चन आएगा वो लो लेवल का आएगा, यानी मैट्रिक लेवल का आएगा। तो कांस्टेबल का एग्ज़ाम बीस दिसंबर से स्टार्ट है दोस्तों, और सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम उन्नीस दिसंबर से स्टार्ट है दोस्तों। तो पहले आरपीएफ के ऑफिशियल वेबसाइट से सिलेबस का ओवरव्यू देख लेते हैं दोस्तों। ये है ओवरव्यू, देख लीजिए। यहाँ पे आपको, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुल 90 मिनट का समय मिलेगा, डेढ़ घंटे का समय मिलेगा, उसमें 120 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे दोस्तों। तो आप पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने के चक्कर में आप ना रहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको क्या लिखा गया है, सीबीटी परीक्षा में 35% अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, यानी आवश्यक है। और अनुसूचित जनजातियों के लिए जो एस टी एस सी का कोटा में आता है उनको 30% आवश्यक है। और यहाँ पे 35% दिया गया, मतलब ओबीसी और जनरल के लिए दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, अच्छे से देख सकते हैं। सिर्फ 35% में क्वालिफाई है, आपको 120 क्वेश्चन मतलब सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप एलपी और ग्रुप डी वाला गलती कभी भी मत कीजिए दोस्तों। क्या हुआ था पिछले बार लोग अफवाह फैला दिए थे कि सत्तर से ऊपर मार्क्स लाना होगा, इतने सारे कैंडिडेट कैंडिडेट फॉर्म भरे हैं, इसके चक्कर में लोग पैंतीस से पैंतीस परसेंट मार्क्स भी नहीं ला पाए। आखिर में क्या हुआ, पैंतीस से पैंतीस परसेंट वाला का ही तो रिजल्ट निकला हुआ है, तीस से पैंतीस परसेंट वाला को ही सिलेक्शन किया गया है, वो सी बी टी टू में क्वालिफाई हुए हैं। और जनरल अवेयरनेस में आपको देखना है दोस्तों क्या क्या पढ़ना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों। आपको विश्वास नहीं होता ये सिलेबस आप आरपीएफ के ऑफिशियल वेबसाइट से ही मैं लिया हूँ दोस्तों, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो जनरल अवेयरनेस में देख सकते हैं दोस्तों पचास अंक का पूछा जाएगा, तो इसमें से जनरल अवेयरनेस बहुत बड़ा है दोस्तों। इसमें मेरा सजेशन है कि आप पिछले छः मंथ या तीन मंथ का करेंट अफेयर्स ही कीजिए दोस्तों, क्योंकि करेंट अफेयर बहुत ज़्यादा हो, जिसे पढ़ने में बहुत टाइम लगेगा दोस्तों, उतना टाइम तो है नहीं आपके पास। तो मैं इसके लिए दोस्तों अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर तीन मंथ का एक सेपरेट वीडियो बनाया, जिसमें टॉप थर्टी थ्री क्वेश्चन को मैं सिलेक्ट करके बनाया है दोस्तों। उसे बनाने में काफ़ी टाइम लगा हुआ है दोस्तों, उसमें से क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए दोस्तों, जो हमारे चैनल में जाकर देख सकते हैं।
और इसमें देख सकते हैं क्या क्या पूछा जाएगा। प्रश्नों का उद्देश्य उनके आसपास के परिवेश और समाज के लिए आवेदन के अभि अभ्यर्थी की समान जागरूकता का परीक्षण करना होगा। वर्तमान घटनाओं के ज्ञान और रोजमर्रा के अवलोकनों और अनुभवों के ऐसे मामलों का परीक्षण करने के लिए जिसका किसी भी शिक्षित व्यक्ति से उम्मीद की जा सकती है। इस परीक्षा में भारतीय इतिहास, कला और संस्कृति, भूगोल, अर्थशास्त्र, समान राजनीति, भारतीय संविधान, खेल, सम्मान विज्ञान इत्यादि संबंधी प्रश्न भी शामिल हो गए। मतलब दोस्तों आज आसपास के जो घटनाएँ घटित हो रहे हैं घटित हो रहे हैं उसी से पूछा जाएगा दोस्तों। मतलब पिछले छः मंथ का ही आप देख लीजिए दोस्तों, ज़्यादा मत देखिए। और इतिहास, कला, संस्कृति, भूगोल ये सब भी थोड़ा बहुत देख लीजिए, यानी सेलेक्टेड मतलब क्वेश्चन ही देखिए, मतलब पचास से सौ क्वेश्चन ही देखिए। ज़्यादा क्वेश्चन करने के चक्कर में रहेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। आप पचास में पचास अंक कभी भी नहीं ला सकते जनरल अवेयरनेस में। किसी कोई भी व्यक्ति हंड्रेड में हंड्रेड, पचास में पचास मार्क्स कभी भी नहीं लाया है दोस्तों। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस आप अंक गणित यानी मैथ में कीजिए, यानी क्वांट और रीजनिंग में कीजिए दोस्तों। और इसका भी मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, हिस्ट्री और ज्योग्राफी का भी, भी मैं पचास से सौ क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन बना रहा हूँ दोस्तों। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए दोस्तों, ताकि वो वीडियो आपको सबसे पहले मिला करेंगे। तो आगे मैं बता देता हूँ दोस्तों और किस तरह से पढ़ना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जन अर्थमेटिक में क्या क्या पढ़ना है। तो नंबर सिस्टम से क्वेश्चन होगा, ऑल नंबर से क्वेश्चन होगा, डेसिमल एंड फ्रैक्शन से क्वेश्चन आएगा। आप सेपरेट सेपरेट वीडियो देख लीजिए दोस्तों, यूट्यूब में ही मिल जाएगा, या अगर आप बोल दीजिए मुझे मैं बना दूंगा या मैं बनाने वाला हूँ। तो आप नंबर सिस्टम का क्वेश्चन मतलब प्रैक्टिस कर लीजिए दोस्तों, मतलब सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन यानी प्रैक्टिस कर लीजिए, ज़्यादा समय नहीं है। तो आप मतलब पचास से सौ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं, वो एक दिन में ही हो जाएगा। पचास से सौ क्वेश्चन कर सकते हैं। ऑल नंबर देख लीजिए, डेसिमल एंड फ्रैक्शन का देख लीजिए, रिलेशनशिप देखिए बहुत छोटा है दोस्तों, यहाँ पे ज़्यादा सिलेबस नहीं दिया गया। देखिए इतना सा ही सिलेबस दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ज़्यादा सिलेबस नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब परसेंटेज है, रेशियो है, एवरेज है, इंटरेस्ट है, प्रॉफिट एंड लॉस डिस्काउंट है, use of table graph, mensuration time है और रेशियो एंड प्रोबेशन से पूछा जाएगा। ये तो आप टेंथ में ही पढ़े होंगे दोस्तों, सिर्फ आपको रिवीजन करने की दोस्त ज़रूरत है, एक बार देखने की ज़रूरत है। और जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग पे आप देख लीजिए पैंतीस मार्क्स का पूछा जाएगा। और इसमें आप देख सकते हैं क्वेश्चन एनालॉगी से पूछा जाएगा, सिमिलरिटी से पूछा जाएगा एंड डिफरेंस से पूछा जाएगा, स्पेशल विजुअलाइजेशन से पूछा जाएगा, स्पेशल स्पेशल ओरिएंटेशन से पूछा जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग एनालिसिस से पूछा जाएगा। ये सब आपको पता होगा दोस्तों, आप टेंथ में ही पढ़े होंगे। लेकिन आप अगर सब इंस्पेक्टर का एग्जाम दे रहे हैं तो आप हाई लेवल का पढ़िए, हाई लेवल का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। और कांस्टेबल का एग्जाम दे रहे हैं तो लो लेवल का पढ़िए, यानी मैट्रिक लेवल का पढ़िए। और विजुअल मेमोरी से आएगा और डिस्क्रिमिनेटिंग मिनेटेटिंग ऑब्जर्वेशन ये सबसे आएगा दोस्तों। रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट, अर्थमेटिक रीजनिंग, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं दोस्तों, या वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। अर्थमेटिक नंबर सीरीज से आएगा ये सब, मतलब कैलकुलेशन सिलोजियम से आएगा।
मैं इसका एक सेपरेट वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, इसमें मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा दोस्तों। इस तरह से आप मतलब इसको पढ़ सकते हैं दोस्तों। ये सब आप बारह से चौबीस घंटे के अंदर कर सकते हैं, जनरल अवेयरनेस को कर सकते हैं दोस्तों। मतलब तीन दिन से ज़्यादा समय मत दीजिए जनरल अवेयरनेस में, और एक सप्ताह यानी सात से आठ दिन के अंदर आप प्रैक्टिस करके ये जनरल इंटेलिजेंट और अर्थमेटिक को कवर कर सकते हैं दोस्तों। यानी कि पूरा सिलेबस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप वही टॉपिक पढ़िए जो आपको अच्छे से आती है दोस्तों। जीके क्वांट और रीजनिंग में अगर आप बीस बीस क्वेश्चन भी करते हैं तो साठ क्वेश्चन हो जाता है, यानी आपका कितना मार्क्स लाना है, पैंतीस परसेंट ही लाना है। एक सौ बीस मार्क्स में बयालीस मार्क्स लाना है, यानी पैंतीस परसेंट बयालीस मार्क्स होता है दोस्तों। में आप निकाल सकते हैं इसका परसेंटेज। और फिजिकल, फिजिकल में भी आज से ही ध्यान दीजिए दोस्तों, क्योंकि फिजिकल और रिटेन दोनों बराबर ही समझिए दोस्तों। जितना जरूरी आपका रिटेन निकालना है उतना जरूरी फिजिकल भी निकालना है दोस्तों। और इस एग्ज़ाम को आप इस तरह से प्रिपरेशन कीजिए दोस्तों, जैसे कि ये आप इस साल का आपका आखिरी एग्ज़ाम हो और इसको किसी भी हालत में आपको निकालना है, किसी भी हालत में आपको वर्दी चाहिए दोस्तों, चाहे कुछ हो जाए। नया साल कांस्टेबल और सब, सब इंस्पेक्टर से स्टार्ट करके ही रहेंगे ये।
तो दोस्तों हंसते रहिए और हंसाते रहिए और डेली हमारा वीडियो सुबह छः से लेकर नौ बजे के बीच पाते रहिए। तो जय हिंद।